Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स देखिए कितने खूबसूरत बोगनविलिया के फ्लावर्स हैं और ये वाइट कलर नहीं है, बिल्कुल लाइट ग्रीन कलर का है फ्लावर, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। तो आज फ्रेंड्स मैं आप लोगों से समर सीजन के बहुत ही खूबसूरत प्लांट के बारे में बात करूंगी जो काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग करते हैं हमारे गार्डन में। तो इस प्लांट को आप नर्सरी से अभी ला सकते हैं, बहुत सारे कलर्स अवेलेबल हो जाएंगे। तो जिस प्लांट के बारे में मैं आप लोग से बातें कर रही हूँ वो प्लांट है लैंटाना। तो लैंटाना में बहुत सारे कलर्स मिल जाएंगे नर्सरी में और ज़्यादा कॉस्टली तो नहीं आते हैं। मैंने इसे थर्टी रुपीज़ में लिया है और देखिए ऑरेंज और रेड के कॉम्बिनेशन में इस तरह से बंचेज में फ्लावर्स आते हैं। इसमें आपको येलो कलर भी मिल जाएंगे, लाइट पिंक मिल जाएंगे, लाइट पर्पल मिल जाएंगे, बहुत सारे कलर्स आते हैं। तो मैंने इसे लेकर आया है थर्टी रुपीज़ में नर्सरी से और ये बहुत आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाती है। तो आप रेनी सीजन में इसकी कटिंग लगाकर बहुत ढेरों सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इतना बड़ा मेरा प्लांट है और फ्लावरिंग देखिए कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में कर रहा है। और ये एक ऐसा प्लांट है जो बिल्कुल रफ एंड टफ चलता है, ज़्यादा केयर नहीं मांगता है और फर्टिलाइज़र भी ज़्यादा आपको नहीं देनी पड़ती है। लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग कर रहा है हमारा प्लांट, तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम इसे अच्छे से फर्टिलाइज़र दें ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच बनाए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग करे। तो फर्टिलाइज़र तो देना ही पड़ेगा फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैं इसे लेकर आई थी नर्सरी से और मैंने देखिए इसे आठ इंच के वे सीमेंट पॉट में मैंने लगाया है। और लाते लाते एक लंबी सी ब्रांच भी थी जो टूट गई थी, तो वो ब्रांच तो ख़राब ही हो गई, ग्रो नहीं हुई। और इसकी कटिंग आप रेनी सीजन में लगाइए या फिर तो फरवरी में लगाइए, और रेनी सीजन में रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। तो चलिए इसकी मिट्टी मैंने कैसे तैयार की है वो भी बता देती हूँ। तो इसके लिए मैंने एक भाग लिया है गार्डन की मिट्टी, एक भाग राइस हस्क, एक भाग वर्मी कंपोस्ट और एक भाग सेंट, एक मुट्ठी नीम कली खली और एक चम्मच फंगिसाइड पाउडर, एक चम्मच एप्सम सॉल्ट और एक चम्मच एन पी के नाइनटीन नाइनटीन और डी ए पी के दो तीन दाने। इस तरह से मैंने इसकी मिट्टी तैयार की थी। उसके बाद अभी तक मैंने अपने इस प्लांट को कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिया है, लेकिन कल मैं इसे बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र दूंगी। तो इसे आप लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र, वर्मी कंपोस्ट का लिक्विड फर्टिलाइज़र या गोबर की खाद का लिक्विड फर्टिलाइज़र और सीवीड ग्रेनुअल का लिक्विड फर्टिलाइज़र। इस तरह से जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप इसे फर्टिलाइज दे सकते हैं और इस तरह से आपका प्लांट अच्छे से ग्रोथ करेगा और अच्छे से फ्लावरिंग भी करेगा। और फ्रेंड्स इसमें फंगी साइड आप स्प्रे कर सकते हैं। वैसे तो आपको नीम ऑयल जो करते हैं स्प्रे, उसको हमेशा करते रहना चाहिए, हर दस से पंद्रह दिनों में नीम ऑयल का स्प्रे।
तो इस तरह से हम इसकी देखभाल कर सकते हैं। वाटरिंग का विशेष ध्यान देना है। गमले की मिट्टी बिल्कुल सूखने नहीं देनी है, क्योंकि लैंटाना के प्लांट को पानी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है तो इसलिए हमें इसे समय समय पर पानी देना है और अपने प्लांट को अच्छे से सावरिंग भी करना है, क्योंकि अभी समर सीज़न है तो हमें अपने पौधों को अच्छे से एक टाइम दिन में नहलाना है, या मॉर्निंग में हो या शाम को हो। और बेहतर है कि आप सुबह ही सावरिंग करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसको सावरिंग करना है और इस तरह से मैं अपने प्लांट की देखभाल कर रही हूँ। और वैसे तो ये प्लांट आप फुल सनलाइट में रखिए, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। लेकिन मैंने छोटा सा ही प्लांट लाया था, इस वजह से मैं क्या की हूँ फ्रेंड्स कि मैंने इसे ग्रीन नेट के नीचे रखा है, पूरे फुल सनलाइट पे मैंने नहीं रखा है। लेकिन यदि आपके प्लांट अच्छे काफ़ी बड़े हैं तो आप इसे सनलाइट में रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग पा सकते हैं। तो जैसे मेरा प्लांट बड़ा हो जाएगा तो मैं भी इसे बाहर रख दूँगी, क्योंकि प्लांट छोटा था और समर सीज़न है तो वैसे भी समर सीज़न में जब भी हम कोई प्लांट रिपोर्ट करते हैं तो हमेशा डर बना रहता है कि प्लांट चलेंगे कि नहीं। तो बस इसी तरह से मैं अपने प्लांट की देखभाल करती हूँ और आप भी लैंटाना के प्लांट को अपने गार्डन में ज़रूर लाइए। और इंसेक्ट अटैक तो होते नहीं हैं, लेकिन इंसेक्टिसाइड आप जब भी सभी प्लांट में करते हैं तो इस प्लांट पे भी कर सकते हैं, लेकिन नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए, वही काफ़ी है। तो बस फ्रेंड्स, आज का मेरा यही टॉपिक था कि लैंटाना प्लांट की हम कैसे केयर करें। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.